यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ तो हर्याना की कैबिनेट मंतरी काविता जैन से लोग संपर्क विभाग वापस लिया गया ये विभाग एक बार फिर से सी हम खुद संभालेंगे लेकिन मत्भिदों की छिडी कवायद में सवाल ये उठता है क्या इसे फिर बदल के शुरूआत माल लिया चाहे चुनाओ करीब हैं सब पार्टियों की तैयारी भी जोरों पर हैं विपक्षी पार्टियां जहां मुद्दो को हथियार बना सरकार पर हमलावर हैं सरकार भी अपनी उपलबद्दियों की फहरिस्त को जनता को बताने समझाने में जुटी है इसी बीड जो बड़ी सुखमगाहट है वो ये कि बीजेपी चुनाव में जाने से पहले कैबिनेट में बदलाव कर सकती है खापरें ये हैं कि बीजेपी हाई कमान की हा के बाद किसी भी समय कैबिनेट में बदलाव किया जाना संभव है हर्याना की वरिष्ट कैबिनेट मंत्री कविता जैन से सूचना जनसंपर्क भाशा विभाग वापस ले लिया गया है जबकि उनके पती और बीजे पीनेता राजीव जैन अब मुख्य मंत्री के मीडिया एडवाइजर होंगे बता दें कि राजीव बंसिलाल सरकार में भी ये जिम्मेदारी समभाज चुके हैं सूचना जनसंपर्क और भाशा विभाग अब फिर से मुख्य मंत्री मनोहलाल के पास रहेगा इसके साथ जल्द ही मनोहर कैबिनेट में फिर बदल और मंत्रीयों के विभागों में बदलाव की संभावनाएं भी तेज हो गई है इसके अटकलें पिछले कुछ दिनों से काफी तेज चल रही है इसे पहले खबरें ये भी थी कि बराला से अधक्षपद की जिम्मेदारी ली जा सकती है खास बात तो ये है कि चुनाओ के लिहाज से सरकार की तैयारियों का एक बड़ा दाओ होगा उसके अलावा भी कभी विधायकों की नाराज़की खुरकर सामने आना कभी खुद सरकार के विधायकों का विकासकारियों को लेकर सवाल खड़ी करना कभी सीम्म से शिकायतों की सुक बगाहर तेज रही ये फिर बदल की नीड इन शिकायतों और मतवेदों को दबाने की तर्ज पर भी रखी जा सकती है खबरे तो ये भी है कि सत्ता की शुरुआत के साथ ही बीजेपी के कई कड़ दावर निता जो खुद को सीम्म के दावेदार मानते भी रही और उनके हलकों में वोट भी उनके कारेकरताओं की और से सीम्म पद का उमीदवार बता कर लिए गए खबरें ये रही कि सीम्म के नाम का ऐलान और कैबिनेट निर्मार के साथ शुरू ही नाराज की बढ़ते सरकार के कारेकाल के साथ साथ बढ़ती गई कभी सीम्म पर मंत्रियों के विभागों में दखल के आरोब लगते रहे और हाल फिलहाल बीजेपी के राष्ट्य महा मंत्री कि संगठन से लेकर सरकार तक की गई बैठक के संकेत मिलते रहे कि सीम्म की शिकायतیں की गई है इन सब बातों के बीच कैबिनेट मंत्री हर्याना सचीवाले में ओपी धंखड के कार्याले में एकांत बैठक की गई और गुपचुप तरीके से चार बड़े मंत्रियों ने चर्चा की मंत्रियों और सरकार की और से समान्य जित्रा उस बैठक को कहा और बताया गया मुलाकात पर उतने ही सवाल उठते गए उसी कड़ी में सीम की और से डिनर आमंत्रित किया जाना और वरिष्ट कैबिनेट मंत्री अनिल्विज का डिनर से निकल जाना इस देशा में बढ़ते संदेह को और मजबूती देता गया कि सब कुछ तो ठीक नहीं है वो बात अलग है कि सरकार की ओर से हर बार कुछ भी मतबेद होने से इंकार किया जाता रहा विस साहब के जरूरी काम का हवाला भी दिया गया खबर ये भी है कि वीरवार देर शाम हर्याना कैबिनेट मंत्री रामिला शर्मा के निवास पर स्वास्त मंत्री अनिविज, किर्शी मंत्री वपी धनकर तोंचे और वरिष्ट कैबिनेट मंत्रीों की चाय पर चर्चा दूसरी बार हुई बंद कमरे में हुई ये चर्चा सियासी तोर पर काफी खासी मानी जा सकती है बैटक में क्या एजेंडर रहा अधिकारिक रूप से कोई भी मंत्री इसकी पुष्टी नहीं कर रहा तीन खदावर मंत्रीों की बैटक कई इशारे करती है सूत्रों की माने तो हर्यान सरकार के आंत्रिक रूप से असंतुष्ट चल रहे मंत्रीों की बैटकों की बड़ती फैरी संकेत तो यही देती है कि सब कुछ ठीक नहीं है जाहिर है चुनाव करीब हैं विपक्ष को टकर देकर सत्ता में वापसी की चुनोती के साथ साथ गाहे बगाहे दिखे मतवेदों को दूर करना भी कम मुश्किल नहीं होगा अपनों को मनाना मनाने की कवायत में कदम बढ़ाना भी हो सकता है कोई फेर बदल भी हो सकता है लेकिन बास सिर्फ मंत्रियों तक होती तो भी कुछ नहीं था मंत्रियों से लेकर विदायकों विदायकों से लेकर कारेकरताओं को मनाए और मनाए रखने की चुनोती CM और संगठन के सामें जरूर पेश आएगी उसमें कहां कौन से इस तर पर कितने फेर बदल असरदार होंगे भी या नहीं ये 2019 बहतर बता पाएगा चंडिगर्ड से कुमार रमेश के साथ जोतिस सांगवान की रिपोर्ट तो राजीव जन को वड़ी जिम्यदारी दी गई है CM के मेडिया एडवाइजर वो बनाए गए है उसके बाद पहली बात्चीत उनकी की गई खबरे अभी तक के साथ उनकी एक खास बात्चेत सुरे है बुख्यमंतरी ने नया मीडिया सलाकार निउत कर लिया है नया मीडिया सलाकार से बात करते हैं कि दरसल की आगा में योजनाई क्यों रहेगी क्योंकि आने वाला समय कहीं न कहीं एलेक्शन पीरेड मोड में सर लोग सबाद चुनाव आ रहे हैं और बले ही लगबल साल का समय बचाओ लेकिन मुख्यमंत्री जी ने आपको नया मीडिया परभार के तो पर जिम्मेदारी दी है उनके मीडिया सलाकार रहेंगे तो क्या लगता है क्या नया करने जा रहे हैं इस बार थोड़ा सब इस तार से सान्जा के पार्टी के संग्धन में पर बदल निरंतर परकरिया हैं और मैं समझता हूँ कि मुख्यमंत्री जी ने जो जिम्मेदारी दी है मैं पहले से भी दो बार पार्टी का मीडिया इंचाज के तोAR पर पार्टी का मीडिया का काम कर रहा हूँ और कहीं न कहीं जो है शायद मुख्यमंत्री जी को लगा हो कि भी सरकार मिलाकर जो है और बेतर डंग से काम किया जा सकता है तो उन्होंने मुझे जिम्मेदारी दी है निश्ची तोर पर जो है लोकसभा के चुनाव भी एक साल बाद होने वाले हैं उसके बाद विधान सभा के चुनाव होंगे तो इसलिए और सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार की जो जनकलकारी नीतिया है जो योजनाए हैं उनको आम जनता तक पहुंचाना लोकसंपर्ग विभाग का कारिया और उसको पूरी तरह से हम जो है लोगों तक पहुंचाने का काम करेंगे हर्याणा में जो पत्रकार हैं जो कई बार वो लगता है उनको कि वो पेक्षिद उनकी सरकार समस्या है नहीं सुन पाती उनके पास केवले जरिया है कि मीडिया अडवाइजर के थूरू वो सरकार तक अपनी बात पुचा है तो क्या उनसे भी आप संपर्क साध हैंगे कैसे उनका क्या फीडबेक लेने की युजदा बना रहे हैं पत्रकारों से मेरा जो है निरंतर संपर्क रहता है पीछे भी जो है कई जिलों में जाके हमने पत्रकारों की बैठके की है और उनकी समस्याओं को जाना है और उनकी समस्याओं के समाधान के लिए निरंतर परियास करती है सरकार ने अभी पिछले सरुन जैनती वर्ष में पत्रकारों के लिए पैंशन की घोशना की जो देश में पहला ऐसा हरियाना राज्य जिसने पतरकारों को पेंशन की शुरुवात की है पतरकारों को मेडी क्लेम की बात जो है वो अभी उसकी परकरिया चल रही है पतरकारों को जो है सुरक्षा भीमा योजना देने की बात है उसकी परकरिया चल रही है वो भी जो है लागू करेगी सरकाराथ आने वाले समय में क्या माना जाए सर के कुछ और भी योजना जनहित की और कुछ योजना जनलिस्ट की क्योंकि हरमेशा चाहत होती कि सब को अधिक से अधिक मिले, उनके लिए और क्या प्रयास करेंगा? और इस तरह जो जो समस्या है जो और निश्ची तोर पर होगा और यह, सभी बात है कि मीडिया एडवाईजर जो है लोक संपर्ग भाग सरकार के बीच में जो है कड़ी का काम करता है और पतरकारों से पुराना वास्ता रहा है पहले भी मैं मुख्यमंतरी बंसिलाल जी के साथ जो है मीडिया डवाईजर रह चुका हूं पार्टी का भी जो है दो ब सब्सक्राइब कर में करते हैं और कड़ी ऐसी मजबूत बनाएंगे ताकि आने समय में सरकार को भी लाब हो जनलिस्ट को भी लाभ हो तो सबसे बड़ी बात यह निकल कर आई ही कि सरकार और पत्रकारों के भी जो कड़ी रहेञी वो मजबूत रहेगी और मीडिया ड्वाइजर बनने में सबसे पहला इंटर्वियू में उन्होंने ये कहा कि आगामी आने माले जितनी भी समस्या होगी जनलिस्ट की वो प्रभावी रूप से सुनेंगे और उसको हल कराने की पूरी तरह से कोशिश करेंगे कैमरेमन जतिन के साथ कुमार रमेश खबरे अभी तक चड़ी गए साथ हर्याना कॉंग्रीस की प्रवक्ता आप है इनलो सी रविंदर ढूल साब हमारे साथ है और वरिष्ट पत्रकार नरीश कोशल साथी राजितिक विशलेशक अनिलारे जी हमारे साथ है इस सब्सक्रामी सभी का संद शिर्माजी क्या मानकर चला जाए क्या फिर विदल बार्टी के लेवल बाभी तक इस तरह इसी तरह की कोई चर्चा नहीं है कि को मंग्या मंदल में फेर रूरा है किसी को कुछ बनायाय जा रहा है किसी को खुटाया जाना मैं भी खुवार पठ में एखुआरह तिवी चैनल्स देख आ नेर आप ने विश विश्या बहस रख लेकिन अभी इस तरह का कोई सरकार के लेबल पर पार्टी के लेबल पर कोई निर्डे नहीं हुआ जिस तरह से कल खबरे आए कि कैबिनेट मंत्री रामिला श्टर्मा कैबिनेट मंत्रिया निल विज और ओपी धनकर एक बार फिर से मिले थे हैं हलां कि पिछली बार चार मंत्री ऊह शांत मिले थे इस लिए तो खबर हैं कि कि इस तरह की नाराज्जी है किस तरह कि मतभेद रहेंे क прогने अर्फ कोई नहीं है कारिकरताओं के बारे में भी चर्चा करते हैं तो कुछ लोगों का आप समें बैठकर मिल बैठकर बात करना चाहिए पीना मुझे लगता है इसको अदरवाइस नहीं लेना चाहिए क्योंकि खुद मंत्रियों ने भी यह बात कही है कि ऐसी को बात नहीं है आप इसके अलग लगता है कि वरिष्ट मंत्रियों में किसी तरह की नाराज की है सीम से दिखिए मंत्रियों में नहीं में भी दिखने में सुनने में आया था कि 18 मले जो मुखर होके TV के सामने आये उन्होंने भी अपनी बात रखी थी कि हमारे काम नहीं हो रहे हमारे लैकों पे कोई काम नही पारे और किस तरीके से चलेगा अभी तीन मंत्रियों ने अब जो चाहे पे चर्चा किये तो यह अंदर अंदर तो बात जो है भाजपा के अंदर कुछ ठीक नहीं चल रहा लेकिन यह तो बात अपनी कहेंगे क्योंकि इनका बात है कहना और बीजेपी जो है वो बड़ी पहलू से होगा कि किस तरह से काम चलाया जाए किस तरह से अब चार साल में कुछ कर नहीं पाए अगला जो चुनावी यह आ गया उसमें अब क्या सिस्टम किया जाए कैसे कारवाई की जाए क्योंकि अंदर-अदर सुख्भुः तो सारे है और यह सुख्भुः दिख भी यह सब लोगों को इसी लिए चर्चा होती है रविंदर धुल साब आप कैसे देखते हैं क्या क्या चाबिनेट में किसी तरह का बदलाव कर सकती है बीजेपी की काम ने की हुए या फिर मंत्रियों के और से कहा गया कि दखल सीम देते हैं या बाकी किसी तरह की नाराज की य लोगों को संदेज देने का प्रयास करेंगे कि हम बेतर प्रशाशन देने का प्रयास कर रहे हैं किलाव और कुछ नहीं है सरकार इन से चलनी रही बहुत सारे मंत्रालों में समस्या है एक दुसरे के किलाव मंत्री ताने खड़े है तलवारे अभी मन्यू जी की आपसी तो इनका एक रूटीन का रिशफल है उसको जानकर के बढ़ावा देना चाहते हैं ताकि लोगों में संदेज देए कि हम बैतर प्रशाशन के लिए मेरे इसाब से केवल और केवल पब्लिक मनी की वेस्टेज के लाव और कुछ नहीं कर रहे हैं मेरे मित्र दोनों कांग्रेस के परवक्ता मुझे लगता है कि बिल्ली के भाग्या को चीका टूटे को ऐसा मुद्दा ढूंडने का प्रियास कर रहे हैं हम सब लोग देखों हम सब लोग राजनीति में जो मंतरी बड़ने है वह भी राजनीति में जो अध्यक्ष बड़ने या कोई पदादिकारी वह भी राजनीति में वह द Willi बहुत ज्यादा आगे बढ़कर कहा जा रहा है आप मुझे बताइए अब मुझे बताइए कि कोई साज निक रूप से आपको दो पहलू हो सकते हैं अगर विधायकों की महतो कांक्षाइक है या तो खुद के लिए या फिर अपने हलके के लिए अगर खुड के लिए हो महतो क करा कि लिए कुछ बाते मुझे मुझे मंतर जी को कहनी है और मुझे लगता यह कोई गलत भी नहीं आगर तीवी मीडिया पर बता रहा हुँ उन्हों ने कहा कि हमें विक्तिकत कुछ निए का निकार आदिने मुझे मंतरी जी आगे अपनी बात रख रहे हैं और हम रख़ण तो तो विकास के लिए कुछ मांगना कूछ गलत बात नहीं तो मुझे लगता है चार साल गुजर जाएं सरकार के विधायक खुद ये कहें कि हलकों में विकास नहीं हुपाया गलत क्यों नहीं है करीब करीब चार साल अपक्टूबर में चार साल पूरे कर लेंगे सरकार के विधायक अगर विकास को लेकर सवाल करें आपको लगता है वो गंभीर बात नहीं है दिखें जोती मैं कह रहा हूं कि विकास हो रहा है लगातार हो रहा है लेकिन उससे संतुष्टी तो हो नहीं नहीं चाहिए कभी भी और ज्यादा पेक्षा नहीं चाहिए तो वह को गलत बात थोड़ी है उन्होंने ये कहा कि हमारे ख्शेत्र में ये चीज़ ओर आनी चाहि नहीं कहा कि हमारे ख्शेत्र में 700 क्लोड रुपे के विकास कारी यह प्रकति पर रहें लाकरता कहते हैं खोड मंत्री कहते हैं अगर ज्यादा होने की गुंजाइश है संभावना तो सरकार की मंत्रियों के लिए क्या हो सकता है और विधायकों के लिए क्या हो सकता है करना मुख्यमंत्री जी का विश्य साधिकार होता है कि वह किस मंत्री को कौन सा भी बाग देते हैं लेकिन जो मुख्यमंत्री जी की सभी मुझे नजर आती है फिलाल जो इन्होंने बड़ा रखे वो लगती है बिल्कुल टाकी है जैसी है कि नीचे की बाते उपर पुचा दे कर देते हैं दिल्ली आनागपुर मेर उपर की जो बाते आती है उनको नीचे अप्लिमेंट कर देते हैं मुझे तो लगता है कि कोई जो यह विधायक मंत्री इन से मुख्यमंत्री के ऊपर कोई फरक पड़ने वाड़ा है अगर कोई उपर से आदेश आएगा तो ठीक हो सकत हैं तो अमितारिय जी की जो प्रिष्ट भूमी है वो पहले उनका जनम फरीदाबाद में होता उनकी सारी जुकेशन सिमला की है और उनकी जो वरक अक्षित रहा कारिया जो है वो दिल्ली का है तो चंडिगड की मीडिया का उन्हें बहु ज्यादा अनुभव नहीं था उसक कि दोनों का काम ही जो है वो सरकार की अच्छिफ लबदियों को जनता तक पहुंचाने का होता है तो एक ही विवाग इसलिए चेंज किया गा है फिलाल ऐसी कोई संभावना नहीं है अगर कोई संभावना हो भी गी तो वो उपर से ही होगी उससे कम मुख्यमंत्री जी किसी क को मंत्री बनाते हैं और किसके कौन साइब भाग देते हैं इसमें किसी और का कोई इंट्रिफेर नहीं है नरेश कोशल जी क्या लगता है आप तो किसी तरह के मत्भीद है विधाय को मंत्रियों या फिर सरकार या संगठर में देखे जोती जी मैं को क्रिकेट की मैच होता कि जब परिश्चा की गड़ी होती है जब अंतीम दौर होता है मैच के तो खिलाडियों को बहुत ज़्यदा फेर बदल नहीं किया जाता है और मेरा अपना अनुमान है कि हो सकता है सुभाश बराला है जो उनको कैबिनेट में लाया जाए उसके कुछ फायदे माइने हो सकत हैं यह लंबी बहस की बात है या इसके अलावा नायव सिंग सैनी है उनको भी ऐसा किया जा सकता है बहुत ज़्यादा फेर बदल हो सकता है यह एक अच्छे कप्तान एक अच्छे कोच की निशानी नहीं होती एक बात तो यह है बिलकुल दूसरी बात चीम मिनिस्टर को मैं चाहता हूं कि आज से चार साल पहले का अगर हम परिद्रिश्य देखें हैं तो ऐसा लगता था कि उनको जैसे कोई रंगरूट होता है उनको सास में दो आदमी बैठते थे जब वह बात करते थे प्रेस से भी बात करते थे लेकिन अब हम देखते हैं उनको सोशल मीडिया प जाहं तक गलमा के अब लास्ट उलेक्शन मौड है उस वक्त क्या चेंजिस होने चैहिंदा मेडिया की बात है हर पारिटी का होता है जैसे क्रिक्ट की मैंने बात की है कि यह इस वक्त बालरी की जरूरत है जादा अच्छे कि तो मेडिया के बनें की ज्यादा अच्छी क्योंकि जो रजीव जैन है ये हमारे जैसे जो पुराने लोग है उनके साथ ये पत्रकार रहे हैं ये अख़बारों के लिए खबरें देते रहे हैं और ये इनी का अनगो है और इनी की ही दिमाग की जो है उसकी कि इंप्लेमेंटेशन है कि जो ये पैंशन की शीम पत्रकारों के लिए लेकर आए हैं ये बड़ी पॉस्टिब बाते हैं जो पत्रकारों कि ये कर रहे हैं ये बहुत अच्छी बात है जहां तरक बात है फेर बदल या दूसरी बात हों कि लाश्ट येस जब आता है एंटी इ तोड़ा बहुत फेर बदल होता है लेकिन मैं इसको बहुत बढ़ा है किस अधिकारी को किस डिपार्टमेंट में लगाना उसको किस तरह से काम लेना है मैं कोसल साब की एक बात को थोड़ा सा चेंज करना चाहूंगा थोड़ा सा इन्होंने दोनाम लिये हैं सुभास ब्राडा नायब सेनी में धिसरा नाम और जोड़ना चाहता हूं राम विलास सरमा जी का दोनों को जब कंट्रोल करना होता है तो वो सुभास ब्राडा को यूटिलाइज करते हैं उनको बैलेंस करने के लिए इसमें नायब सेनिक जी का मौका लग सकता है कैबिनेट में आने का अभी वो राजय मंत्री है और दूसरे राम बिलास सर्मा जी जो सुरवात में तो को मंत्री मंडल में लिया जा सकता है संद्य शर्मा जी लगता है आपको कि राम बिलास शर्मा का कद घटाया जा सकता है कि मीडिया को पत्रकारों को क्यास लाने का लगाने का अधिकार है वो लगाएं लेकिन जैसे मैं शुरू में कहा कि ऐसा सरकार लेबल पर या पार्टी परिवारवाद की बात लगती है क्योंकि कविता जैन और जो रजीव जैन है वो हस्बेंड वाइफ है और आप ये जो पार्टी है ये ये कहती थी कि हम परिवारवाद के खिलाफ हैं आज देखिए परिवारवाद वाला काम की खुद चुरू कर रहे हैं फिर ये कहते थे इसी तरह से होम मिनिस्टर राजनात सिंग उनका बेटा जो है वैमेल ले आप तब क कईते हैं सुष्बारवाद की बेटी को हर्याणा से लड़ाते हैं खुद परिवारवाद के गेस्ट होने वाली पार्टी अप परिवारवाद की बातेगर में लगई अब ये कहते हैं उसका husband आजाएगा उसकी wife आजाएगी अब उसका ये आजाएगा उसका बेटा आजाएगा इस तरह से बात करने वाले आप देखो अपने आप किस तरह से जुमले बदलते हैं आप देखिए हरयाना तीन बार जला और तीन बार जलने में कितना हरयाने का नुकसान हुआ और ज तो आप वोट किस मूँ से मांगेंगे वोट किस मूँ से मांगेंगे तो यह इनके अंदर चाहिए जो मर्जी कहें वैसे तो इनका इंटरनल मामला है लेकिन यह जो मर्जी कहें हलकों में जाने के लिए बहुत बड़ी दिक्कत है जाते गतिया पिर समुधाय के समिकरंड साथना किसी सरकार के संतूलित रखना की जिर्दा रिकितै लेकिन परिवार में भी राजिती साथी शंतूलित रखी प्रश्टाचार वार्टि के इस सरकार में मुख्या मंत्री के यहां से कोई आदेश जाता है कोई पर्ची जाती है तो उस भष्टाचार को उजागर करने के लिए जाती है पर्ची जोपरिया लगाने के नहीं जाती है जैसे आपके काले के आदेश जाता है ने जाता है जो आदमी वहां पे काम करने आप यह पता है यह आपका बोया हुआ भी जैना जिसको हम चुल चुल के बाहर भी कर देए हम उसको जर्से उख़र रहे हैं हमारे मुख्या मंत्री ने तो खुद आपके कर लेंगे के इसको जर्से निका रहे हैं मंत्री सियम के खिलाफ नहीं बोलते कर अप्शन को लेकर मंत्रियों को लेकर कहा गया एंक और से कि आपकी सरकार में बोलते रहे हमारे लिए कटाश करते रहें कि यह परिवारवात की पार्टी है जेसी आज रहे हैं और कैसे डुलदुल के गिर रहा है कि絹 हHIस्बेंट को ये लगा दिया वाइव को ये लगा दिया उसको ये लए और परिवारवार कहां गया आप हमारे उंपर किटाश करने लिए अबी दो लोगों ने उनकी प्रसंसा किया राजीव जैन की लेकिन आपके तो प्रधान मंतरी के जो दावेदार हैं जो आप अधर्स हो गए है आज तो यह एक राश्त करते हैं तो प्रिवार के लिए रज़र्व कर दिया आप कर दिया धाट्या कर्शे सब्सक्राइब अरुद्टा अगर क्यों तो यह के राटा है तो प्रिवार को गुनाथ उड़ें बहुता है वो काबिल एक्षि परिवारवाद को लेकर भी फिर कभी चर्चा कर लेंगे जिस विशय पर बैठेंगे से कम उसके साथ इंसाफ करें एक ब्रेक लिए रुकते हैं फ़ौरन लटे करेंगे कारे करता हो की फीडबेक ज्रूरी होती हिसे करने करते कोई सरकार करता की बिना सरवाइव कर सकती कोः चांब कर साथ पहला पहली प्रेफरेंश बाते सामने आती हैं हमें कहने की जूरूत नहीं हमिशा जी खुद बोल करके गई रोता के अंदर अमिशा जी ने यह भी कहा मंत्रियों को यह आपर बैठिये इसके ने सेक्रेटरियेट के अंदर दो दो दिन एक अफ्ते के अंदर लेकिन आपको पता है मीडिया के मादम से मे बार बार पता लगता रहा है कि ऐसा कोई भी चीज फोलो नहीं होती है कोई चैडूल फोलो नहीं होता है हलांकि यह कुछ भी क्लेम कर सकते हैं इसमें कोई फरक नहीं पड़ता इस सरकार में जो मंत्री जो हैं मंत्रियों का डिरेक्ट समवाद है ही नहीं लोगों के साथ मे पैदा करने कोशिश करने हैं लोगों को यह समझनी पाते हैं ना उनकी समस्याओं को पता होता है हर चीज को आप इस तरीके से नहीं देख सकते हैं तो मुख्यामंत्री के बयान हो मंत्रियों के बयान हो उसमें बहुत सारी चीज़े इस प्रकार की सामनी आती है ना तो उनको को कि बाइब केब लूगे कार्यकर्टां को गंभीरता शिकायत करते रहते हैं इनका अग्साइब हो लेकिन बीज़े падए तक वी में लेकिन टॉवटीय को नहीं नहीं करणा को शिकायत करते ही रहते हैं अभी फार्शाविप काणेött अने गीता गायतरी सरस्वती इस तरह की जो इंदूत्व की चीज़ें उनको पोसीट करने की रज़ती है और उनी की आदार पर वोट बैंक ये बढ़ाना चाते हैं मेरी नजर में जो राश्ट्रियता होती है उसका राजनीती में जो इस्तेमाल होता है वो सबसे अंतिम होता है उस उसका वोट बैंक थोड़ा वो जो है बैकवर क्लास के रूप में गाउं तक में पहुंच गया है तो मुझे लगता है कि पार्टी जो है काफी कूल सेटप पे है कि ज्यादा वरकर्स की सुनने की जुरूरत नहीं है हम काफी मजबूत है जब वरकर्स की सुनवाई कम हो जा खाई वो खंडन करती है विजेपी उनका की काम्याब रही रही यह सरकार को लगता है लेकिन क्या संजे शर्माजी आपके कारिकर्टा नाराज है जिसके चलते आपकी पार्टी की रास्ट्रिये प्रमु खाते हैं तो रैली में जितनी भीड पहुंचती है वो दावों से ब काम दराओ जिस तरह हरी आणगती एक राजनीतिक दिहास रहा है एक राजनीतिक परिवार वाद रहा है या राजनीतिक जो दल रहे हैं उन्हुनने जिसnię आपका दो पयोग अपने खासंगों कि घर बरने के लिए के लिए श Whereas landa आंगे बांगी लिए यह स्वभाविक लेकिन हम अपने कारिकरता को यह कभी नहीं कहते हैं कि हम तुमारी साथ पीडियों का जुगार कर देंगे वह साथ पीडियों का जुगार कहां से होता है इसका मतला आप सत्ता का दुर्प्योग करोगे और केवल अपने दुगों के घर बरोगे यह भारतिय अनुता पार्टी के ना नीती है ना रीती है ना सोच है हम इस पर देश के अंतिन व्यक्ति के उत्थान के लिए सरकार की यो कारेकरता होगा घर बरने के लिए सरकार मैंने यह का हाथ ता की कारेकरता रीड की अधिय। में कारे करता कारे करता ह면 और किसी बी व्यक्ति के पास में लोग सबाइब में राजनितिक और मैं काम करना हो आँसे प्रजीन में रिखता कर दूछाक बटार नाकर रहीं टेलरी है को में कणिन स्मस्द्देट विम्हें watershaba मुझे तो ही समझ में आता है, आपके क्या समझ में आता है, मुझे नहीं पता, बाकि नरेश कोचल जी आपकी दान नीतिक विसलेशन है भा बता सकते हैं अगर आप कारे करता हो की इज़त करते हैं, तो हमारे जीन जैसी जगे पर हवा ना करना पड़ता है मेरी बां सुनिये मैं चैलेंज करता हूँ, बरवली की ऑचारिक में समय मोटर सेकल रैली करके दिखाएं, उदरी संज़ाया हमने की हैं आप करके दिखाएं, आप चैलेंज करते हमारे जान वा característicasसे नहीं सकते हैं यह पनकी टोंच में आपकी नहीं सक्ताया हैॉछ कि बातें जब नाराज़गी की होती है तो कारिकरताओं की नाराज़गी भी साबने आती है खबरें जिस तरह की आती है उसके बाद पार्टी के राज्य प्रमुक को बदला जा सकता है जीन रेली के बाद यह सवाल किया गया संजय शर्माजी से दिखिए यह असल में बात है जब मुख्य मंतरी बीजेपी के बने 2014 के बाद जैसे ही बने इन्होंने सबसे पहले सीम रेजिडेंस का दरवाजा लोगों के लिए बंद कर दिया था उस वहां पर इन्होंने एक पोर्टरल लाने की बात की थी कि हम तो एक पोर्टरल के जरिये लेंगे किसी से नहीं मिलें बाद के बंद की एक मंतरियों के लिए कि कोई आदमी मंतरी को कोई आदमी ना मिलेगा नहीं फिर इन्होंने लाकों के अंदर जो है वह बंद कर दिया कि लोग कोई भी किसी मंतरी को किसी भी मले को ना मिले इस तरह से सरकार चल रही है जिस तरह से चार साल जो काम कर रहे है इनों से जान लिया और जिस तरह से अब जब यह वोट मांगने जाएंगे तो वो लोगों को जाती है दंगे दिखाएंगे किस तरह से वोट लेंगे यह इनको दिक्कत आ रही है इसी लिए सुख भुगहाट है सारे मेलेस के पीछ सभी मंत्रियों के बीचे नरेश कोशल जी हालांकि आप इस बात से इतिफाक न मैंने यह नहीं कहा है कि बिल्कुल नहीं हो सकता है मैंने नाम भी लिये एक दो कि थोड़ा बहुत फिरब्रियों को सकता है मैंने यह बोला है देखिए मैं यहां पर एक आपको एक मैथेमेटिकल या अर्थमेटिक का या अलजबरे का जैसे होता है ना एक पार्मूला होता उसी तरह आज की स्वार्थ प्रता की जो राजनिती है म permissions bank शिपीजी राजनिती है उसमें क्या होता है कि जैसे पांच साल सरकार के होते हैं पहले साल जो होता है वह होती है चीम मिनिस्ट्टी की लडाई की बात मंतुरियों में मत्भेद मंतुरी इक दूश्रे को ये करना वो करना वह इसलिए जैसे मैं पंज़ हर्याने के इस परिप्रियक्ष में देखें तो ये निगा बहुत तो पहला साल या दूसरा साल तो इस बात के लिए उतल पुतल करता है कि बैई शायद हमारा दाओ लग जाए ये चीम मिनिस्टर कामयाब ना हो सेकेंड टाइम होता है कि अपना अच्छा भी भाग लेने की बात होती है फिर इसके लिए होती है जब दोग साल पूरे हो जाते हैं अब क्योंके चौथा साल चल रहा है इस वक्त ये कहना के बहुत बड़ा फेर बदल होगा मैं नहीं मानता बहुत जादा नराजगियां होगी आपस में नहीं मानता मैं हाँ जो कोई लोग पार्टी छोड़ने की ही इच्छा रखता हो कोई मंत्री या विधायक वो कोई ना कोई आना कानी करके कोई बहार ना करके ऐसा कर सकता है है हम एक बात में यहां पर यह दो जो बोल दाए हैं अभी भारती्यंता परटी कॉंग्रिस मैं हल्का कि रुपक ठोड़ा सीटा किसी जरूर करना चाहूंगा कि यह कहते हैं कि भ्रष्टा अचार वो कहता है उसका हो रहा है वो कहता है कि हो रहा है मैं आपको इनकी एक बिलकुल जो सामने पिक्चर दिखानी चाहता हूं जो कि आज की ताजा है आज कल की कि रोतक में जमीन के अधिगरहन का जो मामला है जिसकी के सी बी आई की ऑर्डर कर दिये चेह मिनिस्टर ने अब वो बापस ले लिया और और अब प्रकृरिया शुरू कर दिया बठा दिया वो मैदान साब को बना दिया क्या है इसका मतलब क्या ऐसा तो नहीं कि एक पार्टी ने दूसरे पार्टी को बलाइश कर दिया है तो मैं अपना मेरा अपना अकल ने अपनी अनुमान है जो आप मेडिया में भी देख सकते हैं लास्ट में यह कहना चाहता हूं कि इस वक्त किसी मंत्री को हटा देना जो है वो कोई एक तरह से अपने पैनों पे कुलहारी मारने वली बात होती है किसी मंत्री को हटाना या विदान सभा देक्ष बहुत अच्छा काम कर रहे है और लेडी आई डोंट तिंक के भी ऐसा कोई परिवर्तन आएगा या जाती पाती का जैसे ब्रामनों का या दूसरा बात है एस तरह से मुझे नहीं लगता को बहुत बड़ा अनिलारे जी हलांकि वराला को अगर हटाया जाएगा संभावना जो कि आपने पहले बताए की जाट कोई मंत्री खे उसको संगठर में लाया जाएगा क्या ये भी संभावना है कि कोई दलित चहरा दलित नेता बीजेपी की और से प्रदेशा अर्थेक्ष हो सकता खड़ा कि किसी भी दलित को अभी तक अद्धेक्स बनाने की ऐसा कोई कंडिडेट मुझे बीजेपी में नजर नहीं आता कि उनको अद्धेक्स बना जा सकता है राम विलाश जी ने अलेक्शन से पहले काफी अच्छा काम किया था और जैसे कि हरियाना का जो सोसल सिस्टम है उसमें ब्रहमन को हमेशा बैक्वड क्लास का नेतर तो सोपा जाता है वो मानते हैं उनकी बात कि इनके मेनफ्लेशन वो कर सकते हैं मुझे ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता है कि किसी दलित को यहां पर अद्धेक्स बना जा सकता है अद्धेक्स बनाने के लिए लग बगए जो है 28% के आसपास जाट वोट हैं मुझे लगता है कि देक्स तो किसी जाट को रखेंगे अगर बराडा को भी बाहर अंदर लेके आते हैं तो मुझे लगता है कि उसके लिए सबसे उप्यूक तो देक्स के लिए ओम परकास धनकड़ जी हैं वहां जा सकते हैं पर ऐसा कोई जैस कि चौदरी देविलाल जो है यहां नया यूद चला रहे थे कुछ हो काफी सारे वह चला रहे थे चले आगे बढ़ेंगे चर्चावी संजेश इर्मार जी क्या ये उन चीजों के बाद की सुभूगा हट है कि कैलास विजय वर्गिये जब आए सीम के शिकायतिं की गई मंत तो उसी नाते हर्याना में वो आये थे और वोगत एक्सपिरियंस जहें पीड़ुडी मिनिस्टर रहे हैं मुख्यमंतरी के मैटीरियल हैं वो मद्यपर्दीस में उन्होंने अपने तजर्बे के अधार पर जो वाते सामने हैं आप यह मत किये कि मुख्यमंतरी किसी ने शिक अधार पर आधनिया कलास विजयवर्गी जी ने कुछ पॉइंट निका रहे हैं कि यह काम और किये जाएं तो और बहतरी को रहे हैं तो मुझे लगता है कि सुधार की अमईसा गुंजाइस रहती है उसी के आधार पर आधनिया मुख्यमंतरी जी और पार्टी के प्रदेश सरकार रही साड़े तेन साल अब यह चाहे जिसमर जी का रहो करें आप कलाश विजयवर्गी की यह बात करते हैं सुश्मा सवराज कलाश विजयवर्गी और अमिच शाजी जब आये थे 2014 में तो राम रहीम जी के पास गए थे और उनसे वोट मांगने के लिए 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 और उनको धंकाया भी था अगर अगर आप नहीं करेंगे तो आपके साथ यह बनेगी जी आपके मूँ से पास्ता ही नहीं है अभी अभी किलास उस नाम रहीम जिसका नाम आपके घ्रमेसिंग उसको पैदा करने वाला कौन है उसको किसने स्कूर्टी प्रूप लगत कराई क किसने CDI में नहीं जाने दिया केस को किसने कोट भी तो आप सारे हर्याणा के लोग है सब समझ लेंगे कि इस सरकार में क्या खोया क्या पाया इतनी करप्शन इस सरकार के अंदर हुए इतने मामले इस्थार्ट विए था हुए अगर हम देखे लिए तो प्रमाने की प्रमाने की जा चुकी है उनको गंभिरता से पूरा किया जाएगा चुनाव तक तो चुनाव की तैयारियों की देशाब में एक बड़े बात इनको कौन सी पूरी की यह पहले तो इतने लंबी चोड़ी इनकी फेर इस थी बहुत लंबी चोड़ी लिस्ट थी उस लिस्ट के अंदर इन्होंने कारे नहीं किया निश्चित रूप से इसमें कोई शक नहीं की कॉंग्रेस के समय की बहुत सारी गोजना ऐसी है जो आज तक सब्सक्राइब यह लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि बारती जनता पर्टी जो एक तरह से गोष्णा भी कर दें कि इसके बाद में कोई गोष्णा नहीं होगी को मैं तपून किसी भी कारे के लिए मुख्यमंत्री है मंत्री एंके पास में अधिकार है उनकी काम करने का यह उन्हें भाष्णिस के वाहत दुद्श्थ का इन में खुझ का ऋया। कि अपने विधान सब्सक्राइब करें अभी मेरी मेरी मैं खुद मुख्यमंतरी से मिला हूं हम तीर लोग हमारे जिले के लिए बिले हैं तो हम आपर विधान सब्सक्राइब करें अपने बारायक को नेकली और लेकики है जाएगा. पिलत अपने फोटे हैं अब करूषना जाएगा, क्फ़ of a franklinch si Amato a 1987 कि मेरी मेंदी बादे घेकर हमें अभी संप्रें लग जाएगा हमं दर्शकान गोंते ह están तरफ रहां ड हमागो डिवेट के बाद व्याक्तिकत तोर फेसे उसे अजर्बत बातें हैं अच्छी बात पर तरते हैं आपको सभी तरह श्रल पर नहीं लगती हैं कि जैसे के एक इंप्रेशन है और थोड़ा बहुत आप लोग भी समिछते होंगे मेडिया के लोग के सेंटर के अंदर मीडिया के उपर किस तरह के दबाव किस तरह की बातें चल रही है किस तरह का प्रबाव चल रहा है वो सब के सामने है के इंदर के सरकार के मैं चंदर में बात कर रहा हूं जैव वो मोर्चा तो एक तरह से उनके हिसाब से सत्ताधारी पारटी के साब के मेडिया को अब परदेशिक स्तर पर मीडिया को अपनी और मैं यह नहीं कहता है खरीदने के लिए सदभावना पूरुन तरीके से अपने साह जोड़ने के लिए ये बहुत अच्छा च्प जो है रजीव जैन को लाए लिए चले शुक्रिया सभी का इस चर्चा में बने रहने के लिए तो चर्चा ये कि चुनावी फिर वदल अगर विजेपी करती है तो कि करता हूं विधायकों से लेकर मंत्रियों और कैबिनेट की बात कर लिजाए किस तरहां का फिर बदल संभावग है जो खबरें है मेडिया में उनमें कितना दम है